Hey dosto, आपका स्वागत है आज की फ्रेश video में। तो काफ़ी टाइम के बाद मैं video bana raha hu। मैंने आपको कम्युनिटी टैब के अंदर पोस्ट करके बताया था कि मेरा जो नया घर है इसका वर्क स्टार्ट हो चुका है और जो हमने हमारा setup है इसको भी upgrade kiya है। तो आज के video के अंदर मैं आपको सब कुछ डिटेल में bataunga कि ये बीच का जितना भी जो टाइम था, ये टाइम के अंदर स्पेशली मैंने क्या किया है और हमारे setup के अंदर मैंने क्या क्या upgrade kiya है। तो ये सब के बारे में जानने के लिए video देखते रहिए। तो सबसे पहले तो दोस्तों काफ़ी गर्मी है, एसी तो लगा है लेकिन अभी लाइट नहीं है तो एसी भी अभी ऑफ है। फिर भी हम कोशिश करते हैं कि बेस्ट video बनाने के। तो मैंने आपको कुछ दिन पहले एक कम्युनिटी टैब के अंदर पोस्ट डाला था कि मेरा जो नया घर है इसका वर्क स्टार्ट हो चुका है, तो मैं कुछ दिन video नहीं बनाऊंगा। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा कि अगर घर बन रहा है तो इसके अंदर इतने दिन तुमने क्या किया है। अब देखिए, मैं आपको बता देता हूँ कि घर के काम के अंदर स्टार्टिंग में सबसे पहला काम आता है इलेक्ट्रिशियन का, लाइट फिटिंग वगैरह, इसके बाद आता है प्लम्बिंग का। तो ये दो काम हैं वो मैंने खुद से किया है, क्योंकि जब मैं स्ट्रगल कर रहा था, पढ़ाई कर रहा था, तब मैंने काफ़ी टाइम लाइट फिटिंग और प्लम्बिंग का काम किया है। स्ट्रगल के टाइम के अंदर मैं पढ़ाई के साथ साथ ये सभी प्रकार के काम करता था। तो ये मेरा नया घर बन रहा है, इसके अंदर मैंने काफ़ी दिन लाइट फिटिंग और प्लम्बिंग का काम खुद किया है, तो इसलिए मुझे कुछ दिन लगे इसमें, इसलिए मैं video नहीं बना रहा था। अब देखिए, मेरे जो नया घर है इसके अंदर खुद से लाइट फिटिंग और प्लम्बिंग करने का बेनिफिट क्या है, तो मैंने कैलकुलेशन किया था। अब देखिए, सभी जगह पर अलग-अलग जो लाइट फिटिंग और प्लम्बिंग का रेट होता है, तो यहाँ पर मैंने कैलकुलेशन किया है हमारे गुजरात के रेट के हिसाब से। तो टोटल जो लाइट फिटिंग और प्लम्बिंग का खर्च होता था वो होता है थर्टी फाइव थाउजेंड। तो ये मैंने क्या किया है, चार से पाँच दिन के अंदर ही मेरा ये वर्क मैंने कंप्लीट करके इतने पैसे मैंने सेव किए हैं। अब देखिए, ये जो पैसे बचे हैं मतलब कि थर्टी फाइव थाउजेंड, यही पैसों से मैंने काफ़ी सारा upgrade kiya है मेरे setup के अंदर। Upgrade की बात करें तो सबसे पहले तो पीछे आपको दिखाई देगा ट्वेंटी सेवन इंच का डेल का मैंने मॉनिटर लिया है, जो अमेज़ोन का सेल चला था इसके अंदर से। इसके बाद यहाँ पर जो एम आई के ईयरबड थे इसके अंदर भी काफ़ी अच्छा डिस्काउंट था, तो ये मैंने परचेज़ की है। यहाँ पर आपको दिखाई देगा काफ़ी अच्छे ईयरबड्स हैं, काफ़ी सारे सेंसर वगैरह इसके अंदर हैं, तो ये मुझे बहुत ही पसंद आए, तो ये मैंने लिए। ये मुझे मिले हैं टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड में, मतलब कि बहुत ही अच्छी डील मिल रही है। इसका जो रेगुलर प्राइस है वो मेरे ख्याल से फाइव थाउजेंड समथिंग है, तो ये मुझे बहुत ही अच्छी प्राइस में मिला, तो ये मैंने परचेस किया है। अब देखिए, जितने भी जो मैंने खर्चा किया है, मतलब कि यहाँ पर आपको देखा देगा मॉनिटर, इसके बाद ईयरबड्स और यहाँ पर एक लॉजिटेक का जो मेरे फेवरेट कीबोर्ड एंड माउस का कॉम्बो है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा MK345 मेरे ख्याल से ये मॉडल है। तो ये मैंने कीबोर्ड और माउस परचेस किया है, यहाँ पर आपको दिखाई देगा। इसका परफेक्ट अगर अब मैं आपको मॉडल नंबर दूँ तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा के थ्री हंड्रेड फोर्टी फाइव ये इसका मॉडल है। तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा काफ़ी प्रीमियम लॉजिटेक की तरफ से ये कीबोर्ड एंड माउस आते हैं। तो ये मैंने जो कंप्लीट कॉम्बो है वो परचेस किया है। यहाँ पर ये इसका माउस है। इसके अलावा भी काफ़ी सारी जो एसेसरी है वो मैंने परचेस की है, वो अभी ऑन द वे है। अमेज़ोन के अंदर जितने भी प्रोडक्ट यहाँ पर डिलीवर हुए हैं वो मैंने आपको दिखाया। मतलब कि ओवरऑल कहने का बात यह है कि जब मैं स्ट्रगल कर रहा था, पढ़ाई के साथ साथ मैं ये सभी प्रकार के काम करता था। खुद से ये सब कुछ करने में मैंने काफ़ी सारा मनी सेव किया है और यही मनी से मैंने ये सभी प्रकार की एसेसरी परचेस की है। तो सभी के लिए जो स्ट्रगल का टाइम होता है वो बहुत ही अच्छा टाइम होता है। इसके अंदर अगर आप कुछ नया नया सीखने की कोशिश करते हैं तो वो आपको आगे जाके बहुत ही हेल्पफुल होते हैं। अब आप सिंपल कैलकुलेशन कीजिए, अगर मैं यहाँ पर ये काम मुझे नहीं आता और मैं किसी इलेक्ट्रिशियन या तो प्लम्बर को लाता तो इसका जो चार्ज है वो थर्टी फाइव थाउजेंड होता, क्योंकि ये कंप्लीट प्लान के अंदर काफ़ी सारा जो इलेक्ट्रिशियन वर्क आता है, इसके बाद प्लम्बिंग का वर्क आता है। इसके बाद मैंने एक मिक्सर भी जो लगाया है, इसका अलग से चार्ज होता है क्योंकि बहुत ही महंगा होता है। इसके बाद गीजर के भी पॉइंट मैंने खुद से, सब कुछ मैंने खुद से ही इंस्टॉल किया है। यहाँ पर आपको इमेज दिखाई देगी। तो अगर आपको कुछ जो आता है तो इसका आपको कभी ना कभी बेनिफिट मिलता है। जब मैं पढ़ाई कर रहा था तो मैंने काफ़ी स्ट्रगल किया है। जो स्टार्टिंग में मैंने दो साल एक मोबाइल शॉप के अंदर भी जॉब किया था, वहाँ पर मेरा जो सैलरी था मंथली वो ग्यारह सौ रुपये था। इसके बाद मैंने इलेक्ट्रिशियन के साथ काफ़ी टाइम वर्क किया, काफ़ी साल। इसके बाद मैंने प्लम्बिंग भी किया। तो जितना भी जो मैंने सीखा है वो सब कुछ मुझे आगे जाके काम आ रहा है। अगर किसी को जो मेरा फ्रेंड है इसको अगर एक दो घंटे का काम है किसी भी प्रकार प्लम्बिंग वगैरह का, तो वो मैं जाकर कर देता हूँ। तो इस प्रकार से जो आपके पास है और आपको जो आता है इसका आपको कभी ना कभी बेनिफिट मिलता है। वैसे तो आज सब कुछ सेट है, काफ़ी सारे मेरे ब्लॉग हैं। इसके बाद मेरा खुद का एक कंप्लीट setup है, नया घर बन रहा है, सब कुछ सेट है। लेकिन जो मैंने स्ट्रगल करते समय सब कुछ सीखा था वो आज काफ़ी काम आ रहा है। ओवरऑल कहने का मतलब ये है कि अगर आप एक न्यू ब्लॉगर हो या तो न्यू यूट्यूबर हो, स्ट्रगल कर रहे हो, तो अगर आपको जो कुछ नया सीखना है या तो काम टेम्परेरी सीखना तो आप सीख सकते हो, आगे जाके आपको ये सब कुछ काम ज़रूर आएगा। अब हमारे मेन टॉपिक की बात करते हैं। तो कल से मैं जो आपको रेगुलर video अपलोड करके देने वाला हूँ। और हमारा जो Infinitygyan चैनल है इसके ऊपर भी आपको एवरी संडे बहुत ही अच्छे अच्छे अब video मिलने वाला है, क्योंकि कंप्लीट घर के अंदर मेरा जो काम था वो मैंने कर दिया है। अब इसके अंदर जो ग्रेनाइट की डोर फ्रेम, इसके बाद कंप्लीट मॉड्यूलर या तो सैंडविच किचन होगा, इसके बाद बाथरूम के अंदर जो भी स्टाइल विक्टिफाई सब कुछ लगेगा। इसके लिए बाहर से यानी कि यूपी से जो स्पेशली कारीगर आने वाले हैं, तो हो सके तो मैं आपको इसका भी video बनाकर जो यूपी के कारीगर है इसके साथ भी मैं आपको बात करूंगा, क्योंकि हमारे यूपी से भी काफ़ी सारे व्यूअर हैं, तो इसको भी अच्छा लगेगा कि गुजरात में आकर यूपी के कारीगर काम कर रहे हैं। हमारे यहाँ पर 90% यूपी के ही कारीगर होते हैं, क्योंकि इसका जो वर्क है, इसका जो परफेक्शन है वो कंप्लीट होता है, तो इसलिए हम ज़्यादातर यूपी के कारीगर को ही जो हमारा वर्क देते हैं डोर फ्रेम बिठाने के लिए, इसके बाद टाइल्स विक्टिफाई सब के लिए। तो मैं पूरी कोशिश करूँगा जब भी वो वर्कर आएंगे तो, तो इसके साथ मैं आपको video थ्रू बात कराऊंगा, कैसे काम करते हैं, क्या सब कुछ इसका रेट है, सब कुछ मैं आपको दिखाऊंगा। तो इसके बाद मैंने मॉनिटर परचेस किया था, तो मैंने एक फेसबुक के ऊपर पोस्ट डाला था, कम्युनिटी टैब के अंदर भी डाला था, तो काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि भाई आप अनबॉक्सिंग video बनाओ। अब देखिए अनबॉक्सिंग video पॉसिबल नहीं था, क्योंकि जैसे मुझे मॉनिटर डिलीवर हुआ तो मुझे इसको टेस्ट करना था, क्योंकि इसके अंदर टेन डे की रिप्लेसमेंट गारंटी होती है, तो इसको इमीडिएट टेस्ट करना ज़रूरी है, क्रैक वगैरह या तो डिफेक्टिव प्रोडक्ट नहीं वगैरह। तो इसलिए मैंने इसको इमीडिएटली ओपन करके इमीडिएटली ओपन करके जो मेरे डेस्कटॉप के ऊपर लगा दिया था। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, सिंपल आपको ये जो मॉनिटर है इसका एक क्विक ओवरव्यू दे देता हूँ। तो यहाँ पर आपको ये मॉनिटर दिखा देगा, काफ़ी प्रीमियम जो ये मॉनिटर है। इसके बाद इसका रिजल्ट सब कुछ परफेक्ट है, मुझे ये बहुत ही स्पेशली पसंद आया। अमेज़ोन के अंदर मैंने रिव्यू भी डाला है, आप जहाँ वहाँ पर जाकर देख सकते हो। इसके बाद इसके अंदर काफ़ी सारे पोर्ट्स हैं, मेरे ख्याल से आपको फोर यूएसबी पोर्ट मिलते हैं, टू एचडीएमआई पोर्ट है, वीडियो पोर्ट है। तो आपको यहाँ पर ये सब कुछ दिखा देगा और काफ़ी प्रीमियम मॉनिटर है, बहुत ही बड़ा है। अगर आप एक यूट्यूबर है तो आपके लिए video एडिटिंग के लिए ये मॉनिटर परफेक्ट है। तो video के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक है, वहाँ जाके आसानी से आप चेक कर सकते हो। अभी अमेज़ोन के अंदर ऑफर चालू है। इसके बाद यहाँ पर मैं आपको मेरे पास जो एम आई के ईयरबड है इसका भी मैं आपको सिंपल ओवरव्यू दे देता हूँ। काफ़ी सारे वीडियोस अवेलेबल है यूट्यूब के अंदर, फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सिंपल आपको क्या करना है, आपके मोबाइल के अंदर ब्लूटूथ ऑन करके आपको इसको ओपन करना है। तो यहाँ पर एक लाइट ब्लिंक होगी, तो ये जो ईयरबड है वो ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल के साथ कनेक्ट हो जाएगा। अगर आपका एम आई का मोबाइल है तो इसके अंदर आपको ग्राफिकल सब कुछ दिखा देगा, कितना बैटरी है वगैरह। इसके बाद यहाँ पर आपको लेफ्ट राइट दोनों ईयरबड्स मिलते हैं। इसके अंदर काफ़ी सारे सेंसर हैं, जैसे कि अगर आप इसको अगर आप अपने कान के अंदर लगाकर इसको म्यूजिक वगैरह सुन रहे हो इसके बाद अगर आप इसे रिमूव करोगे तो ऑटोमेटिकली आपका म्यूजिक पॉज हो जाएगा। इसके बाद फिर से आप लगाओगे तो फिर से स्टार्ट हो जाएगा। इसके बाद इस बार एम आई ने जो इसके अंदर टू टैप के अंदर सभी प्रकार के सेंसर ऐड किए हैं। अगर आपको कॉल आता है तो यहाँ पर आप दो बार टैप करोगे तो आपका कॉल पिक हो जाएगा। एक बार के अंदर इसलिए रखा क्योंकि अगर आप एक्सीडेंटली यहाँ पर टच करते हो तो किसी भी प्रकार का आपको रिस्पॉन्स नहीं मिलेगा। और इसका बैटरी बैकअप भी अच्छा है। और ये जो लेटेस्ट ईयरबड है मेरे ख्याल से इसका जो दूसरा मॉडल है ये वाला है, तो काफ़ी प्रीमियम है। यूएसबी टाइप सी आपको मिल रहा है। तो ये था इसका ईयरबड्स। तो ये जितने भी जो मेरे पास टाइम था मैंने वीडियोस नहीं बने थे, ये टाइम के अंदर मैंने ये ये किया है। एक बार कंप्लीट जो मेरा घर है वो रेडी हो जाएगा, मतलब कि टाइल्स और किचन वगैरह सब कुछ रेडी हो जाएगा। इसके बाद मैं आपको एक कंप्लीट video टूर बनाकर दूंगा ताकि आपको समझ में आए कि कंप्लीट 700 स्क्वायर फीट के अंदर किस प्रकार का प्लांट बैठता है और अगर आपको भी एक नया घर बनाना है तो किस प्रकार से आप बना सकते हो। तो बस दोस्तों आज का video यहीं तक था। और एक और बात आपको ये कमेंट्स के अंदर जो मुझे लिखना है कि अब आने वाले टाइम के अंदर आपको किस टॉपिक के ऊपर video चाहिए, तो मैं पूरी कोशिश करूँगा जो जो कमेंट्स के अंदर आप टॉपिक ऐड करोगे ये टॉपिक के ऊपर मैं आपको video बनाकर दूंगा। तो बस दोस्तों आज का video यहीं तक था। Thank you for watching this video.